आज फेस्बुक पर मैंने एक पोस्ट देखी जिसमें भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी मंगल पांडे की मूर्ते के सामने नतमस्तक हैं और उन्होंने इस पोस्ट के साथ लिखा देश के महान सुअतंतरता सेनानी और प्राकर्मी योधा मंगल पांडे को उनकी जैनती पर शत्षत नमन यानि प्रधान मंत्री की पोस्ट से ये साफ हो गया कि आज मंगल पांडे का जनम दिन है और वो उनके सामने नतमस्तक होकर उन्हें नमन कर रहे हैं और महान करांती कारियों योधा बता रही हैं आप सब को स्कूल में कॉलेज में किताबों में ये पढ़ाया गया होगा कि मंगल पांडे भारत के पहले सुअतंतरता सेनानी थे जिन्होंने अठारा सो सतावन की करांती की चिंगारी को भढ़काया मेरिट की चावनी में वो तैनात थे और उन्होंने कैसे अंग्रेज अफसरों को गोली मार दी जिसके बाद वो विद्रो पूरे देश में फैल गया और अठारा सो सतावन की करांती आज़ादी का पहला सुअतंतरता संगराम लड़ा गया ये इतियास हमको पढ़ाया जाता है लेकिन इस वीडियो में आज मैं मंगल पांडे से जुड़ी हुई कुछ ऐसी बाते आपको बताने वाला हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा कि मंगल पांडे उतने बड़े हीरो नहीं थे जितना कि उनको पेश किया जाता है और क्यों उनको सवर्ण होने का फाइदा मिला ये ग्रामन होने का फाइदा मिला और इतिहास कारों ने उनको महान घोशत कर दिया जबकि असल माईनों में उन्होंने महानता का कोई काम किया ही नहीं था सबसे पहले शुरुआत मंगल पाइदे के उस घटना से जिसको विद्रो कहा जाता है उसका जिकर करते हैं आपको ये बताया जाता है कि उन्होंने अंग्रेज अफसरों को गोली मार दी और फिर आजादी की जो चिंगारी है वो भड़क उठी लड़ाई हुई लेकिन उसके पीछे कहानी क्या है वो कार्णी ये है कि अंग्रेज अफसरों ने जो कार्टूस थे जिनको मूँ से फाड़ा जाता था चलाने से पहले उसमें गाएं और सूर की चर्बी लगा दी थी और जब ये बात मंगल पांडे को पता चली तो वो भड़क गए और वो इतने ज्यादा भड़के इतना ग अर्टूसों में ये चर्बी है ये गाएं और सूर की चर्बी लगाई हुई है उनका धर्म भरस्ट होता है क्योंकि गाएं को वो लोग नहीं खाते हिंदू हैं ब्रामन हैं गाएं को नहीं खा रहे तो जब वो मूँ से उसको फाड़ेंगे तो उससे उनका धर्म भरस्ट ह तो जब उस व्यक्तिक को ये बात पता चली तब उसने बंदूग उठाई यानि उसने इस बात के लिए बंदूग नहीं उठाई थी कि वो भारत को आजाद कराना चाहते थे आजादी की लड़ाई या सोतंतरता उनका मकसद नहीं था बलकि उनकी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुँचने के कारण उन्होंने बंदूग उठाई थी ये एक स्थापित तत्या है ये फैक्ट जो किताबों में भी पढ़ाय जाता है कि सुवर और गाईं की चर्वी थीसले उन्होंने विद्रोग किया अब यहां देखिए कि उनकी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुची थी आज आप देखते हैं कि धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुचाने के नाम पर किस तरह से जनिव लीला चल रही है वैसा ही काम उस समय हुआ उन्हें पता चला कि उसमें गाएं की चर्वी है तो उनकी धार्मिक भावना हिंदू धार्मिक भावना कुठेस पोची और उन्होंने विद्रो कर दिया और अंग्रेज अफसरों के खिलाब बंदुग उठा ली अब सवाल यहां सबसे जरूरी है दो सवाल है कि जब तक उनको यह नहीं पता था कि इसमें गाएं और सुर की चर्वी लगी है तब तक वो अपनी हत्यार का अपनी बंदुग का इस्तमाल किस के खिलाफ कर रहे थे कब उनको ये पता चला कि इसमें गाएं और सूर की चर्भी है किसने उन्हें बताया ये सवाल दो बहुत जरूरी हो जाते हैं तो पहले सवाल का जवाब ये कि जब तक उनको ये बात नहीं पता थी कि इसमें गाएं और सूर की चर्वी है तब तक वो अंग्रेज अफसरों के ओडर्स को मान रहे थे और अंग्रेज अफसर किस तरह से भारत के जो लोग थे उनके खिलाब विद्रो करने वाले जो लोग उनकी सैनिक थे तो अंग्रेज जो बोलते थे वही काम वो करते थे उन्होंने कभी इस बात को लेके विद्रो नहीं किया कि हमारे अपने देशवासियों के उपर गोली चलाई जा रही है उनको मारा जा रहा है इसकी रोक्ताम होनी चाहिए इस पर हमें विद्रो करना चाहिए हमें अंग्रेज उसे बदला लेना चाहिए या कम से कम ये अंग्रेजों की सैनिक की नौकरी छोड़ देनी चाहिए उन्होंने ऐसा नहीं किया और वो अंग्रेजों के एक हुकुम पर अपनी बंदुक उठाते थे और भारत के ही लोगों पर गोलिया चला रहे थे यानि उन्हें पहले आज़ादी का ख्याल नहीं आया था उनको ख्याल तब आया जब उनकी हिंदो धार्मिक भावना को ठेस वोची कार्टूस में चर्बी होने का उन्हें पता चला किस ने बताया इस पर भी एक बहुत दिल्चस्प कहानी है जो कि इतियासकारों ने सवन इतियासकारों ने लंबे वक्त तक चुपाई रखी मातादीन भंगी का नाम शायद आप में से कुछ लोगों ने सुना हो मेरे चावनी में वो आये थे और कॉलकाता में जहां पर ये कार्टूस बनाये जाते थे जब वो मेरे चावनी में आये थे डिलिवरी करने के लिए जो हतियार थे और उनसे जुड़े ही कुछ काम का ज के लिए वो यहां पर आये थे उन्होंने उनसे कहा कि आप मुझे पानी दे दीजे लोटा भर के तो मंगल पांडे ने अपने ब्राह्मन होने के घमंड के कारण, सवन होने के घमंड के कारण मातादीन भंगी को डाट दिया उनको अपशब्द कहे अपमानित किया और कहा कि तू भंगी है मैं ब्राह्मन हू मैं कैसे तुझे पानी पिला सकता हूँ तुझे शर्म नहीं आती तु नीच जातका है ये बात मातादीन भंगी को मंगल पांडे ने कही जो कि उसी मेरट छावनी में काम करे थे और इस बात के जवाब में मातादीन भंगी ने जो कि अपना काम कर रहे थे उन्होंने कहा कि त तु मुझसे तो भेदभाव करता है तु मुझे नीच समझता है मैं इस भंगी जाती में हूँ तो इसलिए तुम मुझे नीच समझ रहे हो मुझे पानी भी नहीं पिला सकते लेकिन ये तुमारा धर्म ये तुमारी श्रेश्ता तब कहां चली जाती है जब तुम अपने तुस फाड़ते हो जिसमें सूर और गाएं की चरबी लगी हुई है यािनि कि तुम गाएं के मास को अपने मूझ से फाड़ रहे हो तब तुमारा ये धर्म भरश्ट क्यों नहीं होता तब तुमारी ये श्रेश्ता खत्म क्यों नहीं होती मुझसे तो तुम भेदभाव कर रहे हो जब मातादीन भंगी ने ये बात उनको कही मंगल पांडे को उनको इस बात का जवाब मिला हो जाती है भीदबाओ का जो मातादीन भंगी ने इस तरह से शब्दों में उनको जवाब दिया वो सच्चाई बताई तब जाकर मंगल पांडे को ये पता चला कि जिस उसको वो अपने मूँ से फाडते हैं असल में उसमें गाएं की और सुवर की चर भी लगी हुई है और यही वो पल था जब जो मंगल पांडे थे उनकी ब्राह्मन भावनाय आहत हुई उनकी हिंदू धार्मिक भावनाय आहत हुई और उन्होंने कहें कि वो परेशान हो गए क यह क्या हो रहा है और उनसे पहले उनको यह बात मालूम नहीं थी जब तक मातादीन भंगी ने उनको नहीं बताया था यही वो पल था जब वो थोड़ा परेशान हुए और अपनी धार्मिक भावनाओं को ठेस पोचने पर अपने धर्म पर आचाने पर अपनी जो उनकी कह नहीं थे उनके उपर गोलिया चलाई यह बात यह साबित है यह तथ्या है यह फैक्ट है और यह हमसे चुपा ली जाती है कि उनको यह बात किस ने बताई थी इसलिए मंगल पांडे ने जब बंदुक उठाई जब विद्रो किया तो वो भारत को भारत माता को जिसे राश् कराने के लिए नहीं था कि उनको अजादी प्यारी थी या देश को अजाद करना चाते थे अंग्रेजों को मार कर वो बदला लेना चाते थे ऐसी उनकी मानसिक्ता या उनकी सोच नहीं थी बलकि उनकी धार्मिक भावनाओं पर ठेस पहुँचने के कारण उन्होंने पान्डे ने अपनी धार्मिक भावनाओं की वज़े से बंदूब उठाई थी ना कि भारत को अजाद कराने में तो इसलिए उनको सवतंतरता संगराम का से नानी कहना गलत बात है भारत के पहले सोतंतरता सेनानी कहना गलत बात है 1857 की करांती में उनका इस तरह से कोई आजाद कराने के लिए योगदान नहीं है बलकि अपनी धार्मिक भावनाओं की वज़र से उन्होंने विद्रो किया था थियार उठाए थे उससे पहले जब उनका ये बात नहीं थी तो वो उस बंदू का इस्तमाल किस के खिलाफ कर रहे थे ये सवाल खड़ा होता है भारत के उन्हीं लोगों के खिलाफ अंग्रेजों के हुकम पर वो अपनी बंदू का इस्तमाल कर रहे थे जो भारत में अंग्रेजी हुकूमत का उनके सामराज्य का विरोध कर रहे थे यानि वो अपने ही भारतवासियों के अपने ही देशवासियों के खिलाफ लड़ रहे थे तब उन्हें अजादी का ख्याल नहीं आया था तब उन्हें विद्रो का ख्याल नहीं आया था कि उनकी वज़े से वो चंगारी भढ़की, सैनिक विद्रो हुआ, फिर पूरे देश में विद्रो फैल गया, यहां पर भी एक तथ्या आप से छुपाया जाता है, बहुत ही इंटरस्टिंग तरीके से कि उस समय 1857 की क्रांती के शुरुआत में पूरे देश में जो भी अंग महीने में कहें कि हम विद्रो करेंगे, पहले प्लानिंग कर रहे थे, लोग ट्रेनिंग कर रहे थे, हतियार जमा कर रहे थे, अपनी रणनीती बना रहे थे, और यह पूरी प्लानिंग थी कि हमें फला दिन को आने वाले दिनों में विद्रो करना है, और देश भर में अंग्रेज समभाल ही नहीं पाएंगे इतने बड़े पैमाने पर विद्रो करेंगे उसकी पूरी प्लानिंग चल रही थी लेकिन उससे पहले यह आपको मालूम है 10 माई 1857 को मंगल पांडे ने अपने जो सैनिक थे जो अंग्रेज अफसर थे उनको गोली मार दी और उसके बा घटना मंगल पांडे ने कर दी उसके बाद से जगह जगह पर चापे मारी हुई लोगों को गिरफतार किया गया बादुशार जफर को गिरफतार किया गया जो भी विद्रोही थे उनको बहुत निर्देता से कुछला गया तो एक तरीके से मंगल पांडे ने बाकी जो जगह पर लोग तयारी कर रहे थे कि हमें एक बड़ा विद्रो करना है जिसको अंग्रेज संभाल नहीं पाएंगे क्योंकि पूरे देश में जब आवाजे उठेंगे विद्रो उठेगा गोलिया चलेंगी तो अंग्रेज कैसे संभालेंगे तो मंगल पांडे के उपर ये भी कर दिया और उसकी सजाब बहुत सारे लोगों को मिली कितने लोगों की जाने गई वादुशा जफर भी गिरफतार हुए बाकि लोगों को भी गिरफतार किया गया कितने लोगों को सूली पर चड़ा दिया गया ये इसकी जो कहें कि 1857 का जो विद्रो फेल हुआ उसकी जिम जासकारों के तो उपर हम ये भी दोश लगा सकते हैं क्योंकि उन्होंने 1857 की क्रांती जिसमें मंगल पंडिक सवर्ण हीरो को दिखाया गया कि कैसे वो आजादी के नायक बने लेकिन आप देखें कि 30 जून 1855 को जो संथाल विद्रो हुआ था जिसे हूल क्रांती दिवस कहते हैं वां सिदो, कानू, चांद, भैरव और उनकी जो बहने थी उन लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ जो शशस्त्र आंदोलन किया था जारकंड में संथाली लोगों ने बड़े पैमाने पर आंदोलन किया था बीस हजार से ज्यादा संथाली आदिवासी लोग उस विद अठार सो पच्पन में ही एक बहुत बड़ा अंदोलन हुआ था अंग्रेजी हुकोमत की चूल हिलादी थी बीस हजार से जधा आदिवासी शहीद हुए सिदो, कानू, चांद, भैरव उनको पकड़ कर किस तरह से मारा गया वो अजादी के पहले नायक थे जिन्नोंने अज अजादी के लिए अपने सबसे बड़ी बलिदान दिया, अपने प्राणों को नियोचावर कर दिया, अंग्रेजों से लड़ते हुए वो शहीद हो गए और उनका नाम आपको इतियास में सुनने को भी नहीं मिलता, उसके बारे में बताया ही नहीं जाता कि वो भी एक कहान ही है और 1857 की करांती को मंगल पांडे के नाम से ऐसे प्रचारित किया जाता है कि वही एक मात्र ऐसी घटनाती इतियास में जिसने भारत में अंग्रेजी हुकूमत को खत्म कर दिया और फिर 1857 से 1947 को जोड के बताया जाता है कि कैसे वो चिंगारी आजादी में तबदील हु पर से परदा उठा दिया था जिसके कारण ये मंगल पांडे ने अथियार उठाए थे उससे पहले वो अपने लोगों के खिलाफ अतियार चला रहे थे मातादीन भंगी को भी सजा हुई उनको मोत की सजा हुई जो चार शी थी उसमें उनका नाम था अंग्रेजों ने उनक को सजा मिली थी लेकिन मातादीन भंगी का नाम गायब है 1857 की क्रांती पर मंगल पांडे के चित्र के सामने मूर्ती के सामने बड़े-बड़े लोग नमन कर रहे हैं लेकिन मातादीन भंगी का नाम भी लोग नहीं जानते उसको प्रचार नहीं किया जाता सुदो कानुचा अपनी तनमन धन से उसमें अपना योगदान दिया कैसे इस मिटी को अपने खून पसीने से सीचा लेकिन जब इतिहास कार लोग इतिहास लिख रहे थे तो कैसे बहुजन नय को कि सबसे बड़े अदम में साहस और बलिदान को इग्णोर करके उसे नजर अंदाज करके सवरनो को हीरो बना कर पेश कर दिया गया भहुजनों के इतिहास से मिटा दिया गया राष्ट पिता जोतीबा फूले ऐसे लोगों को कलम कसाई कहते हैं जो कलम से इस पूरे इतिहास को मिटा देते हैं वो इसमें लिखते हैं कि वो कलम कसाई और ऐसे कलम कसाई और अपने लोगों क हीरो बनाया, हमारे लोगों को विलन साबित कर दिया, उनको इतिहास से गाइब कर दिया, तो इसलिए मुझे लगा कि आज के दिन जब मंगल पांडे का जनम दिन है तो उस पर बात होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि हीरो कौन है, हीरो कैसे बनाए जाते हैं और कैसे बहुजन लोगों को इतिहास के पन्नों से मिटा दिया जाता है इस बारे में आपकी क्या राय है ये जो वीडियो आपको कैसा लगा उस पर अपनी राय जरूर लिखें अपसे अपील है कि अगर आप फीस्बूक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पीच को फोलो करें अगर यूट्यूब पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि हम तमाम ऐसे वीडियो आप तक पहुचाते रहेंगे आप अपना साथ बनाए रखें इस वीडियो में इतना ही साथियो मेरा नाम समय चोहान है अगले किसी वीडियो में मुलाकात होगी तब तक आप देखते रहें दे न्यूस बीक